ये है गाइस 2024 की newly updated Bajaj Pulsar N S two hundred O B D two E twenty model. आज मैं इसका फुल्ली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इस बाइक के New Updates एंड फीचर्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद इस बाइक की अब ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start इस review, special thanks to Vetran Bajaj. अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start इस रिव्यू। स्टार्ट करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का साइड लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। फ्रंट लुक की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसा इसका फ्रंट लुक है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से, तो फ्रंट में इसका वाइजर है जो कि आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। इसका लुक जो दोस्तों बहुत ही अच्छा है। बीच में बजाज का लोगो है। सबसे पहले अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर एलईडी डीआरएल्स का सेटअप मिलता है। कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं, तो इसका लुक जो है दोस्तों देखने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। दूसरे अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है। नाइट के अंदर इस हेडलाइट की विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। एक बार आप इसकी हाई बीम चेकआउट कर लो तो कुछ ऐसा इसका लुक है। साइड ग्राफिक्स की अगर हम बात करें तो साइड में यहाँ पर आपको रेड एंड ग्रे कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। तीसरे अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर एलईडी इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है, तो कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं। बाकी बीच में लगेगी यहाँ पर नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो इसके फ्रंट में आपको 33 mm डायमीटर के यूएसडी फोर्क सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। खराब रासों के ऊपर ये आपको काफ़ी अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। अभी हम बात करते हैं इसके मडगार्ड के बारे में, तो मडगार्ड के ऊपर कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग है। साइड में ग्रे कलर के ग्राफिक्स है। मडगार्ड के साइड में ड्यूअल चैनल एबीएस की ब्रांडिंग है। तो ड्यूअल टोन कलर के साथ इस बाइक का मडगार्ड है, जो कि आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। तो कुछ ऐसा इसका मडगार्ड है। ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो इसके फ्रंट में आपको 300 mm का डिस्क मिलता है, जो कि आता है एबीएस के साथ। ये इसके एबीएस की रिंग है। साइड में ग्रीमेका के कैलिपर से, जो कि बहुत ही अच्छे कैलिपर से। इसके फ्रंट में आपको 100 बाई एटीन सेवनटीन के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ग्रे कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एलॉय व्हील्स का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। एलॉयज के ऊपर रेड कलर के स्टिकर से। फ्रंट टायर की विड्थ की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है, यहाँ पर आप देख लो। अभी हम बात करते हैं इसके की के बारे में, तो कुछ इस टाइप किसकी की है। की के ऊपर पल्सर की ब्रांडिंग है, तो सिंपल सी इसकी की है। तो यह है इसका की पॉइंट। इसके अंदर आपको clip on water type handle bar का सेटअप मिलता है, जो कि मैट ब्लैक कलर का है। बार एंड यहाँ पर हमें मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं। बाकी ये है इस बाइक की ग्रिप। इस बाइक का क्लच जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है।
आगे में इस बाइक का low beam, high beam switch and passing switch है। चौथे अपडेट की अगर हम बात करें तो मीटर कंसोल को ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर आपको मोड का स्विच दिया है। नीचे में turn indicator switch and horn switch है। हैंडल बार का लुक एक बार आप देख लो, जो कि क्लिप ऑन वर टाइप है। उसी टाइप के bar ends, accelerator, brake lever, यहाँ पर इस बाइक का इंजन किल स्विच है एंड नीचे में इस बाइक का main headlight on off switch and self start switch है। पांचवें अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर फुल्ली Digital Metre Console का सेटअप मिलता है। ऊपर में स्मार्ट कनेक्ट की ब्रांडिंग है। यहाँ पर मोड एंड सिलेक्ट के बटन से तो कुछ इस टाइप से इसका मीटर कंसोल जो है वो ऑन होता है। ऊपर में आरपीएम लिमिट की लाइट है। इंडिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको ऑयल इंडिकेटर की लाइट, न्यूट्रल की लाइट, साथ ही में टर्न इंडिकेटर की लाइट, हाई बीम पासिंग की लाइट। उस साइड में यहाँ पर आपको एबीएस की light, check engine light and turn indicator की लाइट मिलती है। अभी हम बात करते हैं इसके इंफॉर्मेशन के बारे में तो ऊपर में इसका आरपीएम मीटर है, नीचे में टाइम क्लॉक है, बाकी साइड स्टैंड की इंडिकेशन, रिफ्यूल की वार्निंग, यहाँ पर इसका गियर शिफ्ट इंडिकेटर है, इसके साइड में इसका डिजिटल फ्यूल गेज है, बीच में इसका स्पीडोमीटर है, नीचे में इसका ओडोमीटर, किलोमीटर की रीडिंग, I F E यानी इनिशियल फ्यूल इकोनॉमी है। मोड के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको रिफ्यूल वार्निंग, बाइक का यूजर नेम है, average fuel economy A, average fuel economy B. Bike की यहाँ पर आप वार्निंग्स देख सकते हैं और सेटिंग्स है। तो कुछ इस आपके इसके फीचर्स है। इसके अंदर आपको रियल टाइम माइलेज इंडिकेटर भी मिलता है। मोड के बटन का यूज करके यहाँ पर आप मीटर कंसोल को ऑपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी मिलता है। सातवें अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है। साथ ही में यहाँ पर आप call SMS alerts, battery percentage, network range कुछ इस आपके इसके फीचर्स देख सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको इसके अंदर यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है। ट्रेवलिंग करते समय आप अपना स्मार्टफोन आराम से चार्ज कर सकते हैं। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 12 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। टैंक कैप के ऊपर ई ट्वेंटी सपोर्ट की बैजिंग है। अभी से यह bike 20% percent ethanol and 80 percent petrol से चलेगी। मैट ब्लैक कलर के साथ इसका फ्यूल कैप है। इस बाइक का फ्यूल टैंक आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है। फ्यूल टैंक के बीच में इसका टैंक पैड है जो कि मैट ब्लैक कलर का है। टैंक के साइड में पल्सर की ब्रांडिंग है जो कि आपको डार्क क्रोम कलर के साथ मिलती है। टैंक के साइड में रेड कलर के ग्राफिक्स है जिसका लुक जो दोस्तों पर्सनली मुझे बहुत ही पसंद है। और यहाँ पर 200 सीसी के ग्राफिक्स है जो कि आपको डार्क क्रोम कलर के साथ मिलते हैं। एंड यहाँ पर थोड़ा बहुत रेड कलर के ग्राफिक्स का यूज किया है। सीट की बात की जाए तो इसके अंदर आपको स्प्लिट टाइप सीट मिलती है जो कि इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी है। काफ़ी कंफर्टेबल इसकी सीट है। 807 एम एम इसकी सीट हाइट है। सीट का साइड लुक एक बार आप देख लो।
रेयर में इसके स्प्लिट टाइप ग्रैब हैंडल्स है, जो कि आपको मैट ब्लैक कलर के साथ मिलते हैं, जो कि मेटल बॉडी के है। तो काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है। काउल के ऊपर यहाँ पर आपको एन एस टू हंड्रेड की ब्रांडिंग मिलती है एंड यहाँ पर रेड एंड ग्रे कलर के ग्राफिक्स है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इस बाइक का काउल है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के रियर लुक से। तो कुछ इस टाइप के इसका रियर लुक है। रेयर में इसकी स्प्लिट एलईडी टेल लाइट है। साइड में इसके एलईडी इंडिकेटर से ये वाला पार्ट जो है फाइनली चेंज हो चुका है। नीचे में नंबर प्लेट की लाइट है, बीच में इसका रिफ्लेक्टर है, बाकी बीच में लगेगी हमारे नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। सेफ्टी के लिए दोनों साइड में इसके रिफ्लेक्टर से। स्टार्ट करते हैं साइड लुक से। तो कुछ इस टाइप इसका साइड लुक है। स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। इंजन के फ्रंट में इसकी रेडिएटर लिक्विड कूलिंग सिस्टम है, जो कि हमारे इंजन को ठंडा करेगी। 168 mm तक का इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। टैंक के साइड में 200 सीसी के स्टिकर्स एंड ग्राफिक्स है और यहाँ पर इसका लिक्विड कूलेंट है। इसके अंदर आपको 199 सीसी का single cylinder four stroke liquid cooled four valve DTSI triple spark OBD two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 24.5 पीएस की पावर और 18.74 एनएम तक का टॉर्क। यहाँ से आप इसके इंजन ऑयल को फिलअप कर सकते हैं और यहाँ से आप इसकी ऑयल की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। नीचे में इसका इंजन काउल है, जिसके ऊपर रेड कलर के ग्राफिक्स है। ये भी आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। ड्यूअल टोन कलर के साथ इस बाइक का साइड पैनल है, जिसके ऊपर फ्यूल इंजेक्शन की ब्रांडिंग है। यहाँ पर इसके एयर वेंट्स है, तो फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का आपको साइड पैनल मिलता है। यह है इसका ब्रेक लीवर, साइड में एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट है। एल्यूमिनियम बॉडी के साथ इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट है। इसके रेयर में आपको Nitrox monoshock absorber with canister suspension का सेटअप मिलता है। खराब रास्तों के ऊपर ये आपको काफी अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। उसी टाइप का इस बाइक का काउल है। इसके अंदर आपको बॉक्स टाइप स्विंगर मिलता है। बाकी ये इसका चेन एडजस्टर है। रेयर में आपको 230 mm का डिस सेटअप मिलता है, जो कि आता है एबीएस के साथ। ये इसके एबीएस की रिंग है। साइड में यहाँ पर आपको ग्री में क्या क्या कैलिपर्स मिलते हैं, जो कि एक अच्छे कैलिपर्स माने जाते हैं। इसके रियर में आपको 130 बाई 17 17 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ग्रे कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एलॉयज का लुक एक बार आप देख लो। इसका मड फ्लैपर भी आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है, जिसके ऊपर कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग है। रेयर में इसका टायर अगर है, ये भी फाइबर बॉडी का है। अपोजिट साइड की लुक की अगर हम बात करें तो अपोजिट साइड से इस बाइक का सेमी लुक है, यहाँ पर आप देख लो। उसी टाइप का इस बाइक का साइड पैनल है, जो कि ड्यूअल टोन कलर का है। इंजन के फ्रंट में इसका सिंगल हॉर्न है। एक बार आप इसके हॉर्न की आवाज़ सुन लो।
इंजन के ऊपर यहाँ पर आपको बजाज की ब्रांडिंग मिलती है। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का इंजन है। Total six speed gear box setup के साथ ये बाइक आती है। ये इसके एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट जो कि आपको रबर पैडिंग के साथ मिलते हैं। नीचे में इसका single stand and double stand है, जो कि आपको side stand engine cut off sensor के साथ मिलता है। यह है इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट। इसके अंदर आपको ओपन चेन कवर सेट मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। स्विंग आर्म के ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है और सीट के नीचे जो है इसका सीट लॉक है। तो गाइज इस बाइक के सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। माइलेज की अगर हम बात करें तो ये बाइक आपको 33 के एम पी एल तक का माइलेज देगी। टॉप स्पीड की अगर हम बात करें तो ये बाइक आपको 148 के एम पी एस तक की टॉप स्पीड देगी। इसके बेसिक बॉडी डायमेंशन एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। वन लाख नाइनटीन थाउजेंड इसकी ऑन रोड प्राइस है। अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।
पासष्ट किती पासष्ट. पाच गाडी राहिली झाली. पाचच गाडी राहिली. देख सकते हो इसका लोगो कितना बड़ा है। गाड़ी का।